हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कस्टम डिजाइन रिपोर्ट की। आपको मार्ग बुक्स में अपनी रिपोर्ट्स को अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज करने की फैसिलिटी दी गई है। तो आइए जानते हैं कि आप कैसे अपनी रिपोर्ट को कस्टमाइज कर सकते हैं। इसके लिए हम रिपोर्ट मेन्यू में आएंगे। यहाँ दी गई मोस्टली रिपोर्ट्स को आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम group summary and day book reports को कस्टमाइज करके देखेंगे। ग्रुप समरी, यहाँ से आप अकाउंट ग्रुप की समरी व्यू कर सकते हैं, जिसमें आपको कुछ डिफॉल्ट फील्ड्स दी गई है, जिनको आप अपने अकॉर्डिंग रिपोर्ट में सेलेक्ट और डीसेलेक्ट करके रिपोर्ट व्यू कर सकते हैं। रिपोर्ट को कस्टमाइज करने के लिए आप यहाँ दिए कस्टम डिजाइन बटन पर क्लिक करेंगे तो आपको लेफ्ट साइड में इस तरह से कुछ डिफॉल्ट फील्ड्स डिस्प्ले हो जाएगी, जो हमने अभी रिपोर्ट होम पेज पर देखी थी, जैसे कि account group, opening balance, debit, credit and closing balance. आपको जिस भी फील्ड को रिपोर्ट में ऐड करना होगा उसके आगे दिए चेक बॉक्स को टिक करेंगे और जिस फील्ड को रिपोर्ट में से रिमूव करना होगा उसे अनटिक कर लेंगे। ये तो था कि आप सॉफ्टवेयर में दिए डिफॉल्ट ऑप्शंस या फील्ड्स को कैसे अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट या डीसेलेक्ट करके रिपोर्ट कस्टमाइज कर सकते हैं और व्यू कर सकते हैं। इसके अलावा आप अगर कोई फील्ड ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप इस फीचर में कर सकते हैं। इसके लिए आप यहाँ राइट साइड में दिए ऐड कॉलम पर क्लिक करेंगे तो ये विंडो कुछ फील्ड्स के साथ ओपन होगी। अब जैसे हमें रिपोर्ट में अंडर ग्रुप कॉलम ऐड करना है तो हम कॉलम नेम में अंडर ग्रुप टाइप करेंगे, देन यहाँ फॉर्मूला मेंशन कर लेंगे दिए गए एग्जाम्पल की तरह और फिर सेव पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि new field under group name से ऐड हो गई है। इस तरह से आप अपनी रिपोर्ट को कस्टमाइज कर सकते हैं। अब सिंपली टेम्पलेट को सेव कर लेंगे। जैसे यहाँ डिफॉल्ट टेम्पलेट नेम है स्टैंडर्ड, आप अपने अकॉर्डिंग टेम्पलेट को नेम देकर टेम्पलेट को सेव कर सकते हैं। Day Book, ऐसे ही आप Day Book रिपोर्ट पर आएंगे तो यहाँ आपको आपके पर डे के बेस पर की गई आपकी सारी ट्रांजैक्शंस डिटेल्स कंसोलिडेटेड होकर देखने को मिलती है। जैसे हमने अभी ग्रुप समरी रिपोर्ट में दी गई फील्ड्स को टिक और अनटिक करके रिपोर्ट व्यू की थी, सेम प्रोसेस यहाँ भी फॉलो होगा और आप यहाँ दिए ऐड कॉलम से अपने अकॉर्डिंग रिपोर्ट में न्यू कॉलम ऐड करके भी रिपोर्ट कस्टमाइज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप मार्ग बुक्स में अपनी रिपोर्ट को कस्टमाइज कर सकते हैं। Thanks for watching.